अक्टूबर महीने में अब कृषि उपज मंडियों में सोयाबीन की आवक धीरे धीरे बढ़ने लगी है। वही महीने के अंत में सोयाबीन की समर्थन मूल्य पर खरीदी शुरू हो जाएगी। दरअसल सरकार द्वारा सोयाबीन का समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये निर्धारित है। वही समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में होगी। साथ ही एमपी में सोयाबीन की खरीदी 25 अक्टूबर से शुरू होगी। इस खरीदी के पहले सोयाबीन के भाव कम बने हुए हैं। बाजार जानकारों का कहना है कि सोयाबीन की न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदी होने के पश्चात दीपावली के बाद सोयाबीन के भाव में तेजी आएगी। इधर इसके पहले ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सोयाबीन के भाव को लेकर बड़ी उठापटक दिखाई देने लगी है। इसका सीधा असर भारत में सोयाबीन के रेट पर पड़ेगा। व्यापार जानकारों का कहना है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य पर 25 अक्टूबर से खरीदी शुरू होने के बाद सोयाबीन के भाव में बढ़ोतरी होगी। इसके पहले सोयाबीन के भाव 4500 रुपये प्रति क्विंटल से कम रहने की संभावना है। बाजार जानकारों का मत है कि नवंबर महीने में सोयाबीन के भाव 5000 रुपये प्रति क्विंटल से अधिक की संभावना है। कृषि उपज मंडियों में बीते सप्ताह नमी वाला सोयाबीन 4000 से 4200 रुपये प्रति क्विंटल बिका, जबकि सूखा सोयाबीन 4500 से 4600 रुपये तक बिक चुका। कृषि उपज मंडियों में बीते सप्ताह गीला सोयाबीन 3900 रुपये प्रति क्विंटल बिका, जबकि 50 प्रतिशत मिट्टी युक्त 2600 रुपये बिक। वहीं 13 प्रतिशत नमी वाला 4500 रुपये तक बिक गए। पुराना 4650 रुपये प्रति क्विंटल बिक। आगामी सप्ताह से सोयाबीन की आवक बढ़ने लगेगी, लेकिन विश्लेषकों की राय है कि अधिक आवक में भाव गिरावट कम ही देखने को मिल सकते हैं। केंद्र सरकार ने 14 सितंबर को कच्चे खाद्य तेलों पर इंपोर्ट ड्यूटी, आयात शुल्क को 5.5 प्रतिशत से बढ़ाकर 27.5 प्रतिशत कर दिया है। इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाए जाने के ऐलान के साथ ही एक हफ्ते में रिफाइंड सोयाबीन तेल के दाम 25 से 30 रू प्रति लीटर बढ़ गए हैं। सरकार के इस निर्णय के पश्चात भले ही सोयाबीन तेल के दाम में बढ़ोतरी हुई है, किंतु सोयाबीन के mandi bhav आशातीत बढ़ोतरी नहीं हो। इसकी वजह यह है कि त्योहारी सीजन में खाने के तेल कीमतों को काबू में रखने और बढ़ने से पहले सरकार ने एहतियाती कदम उठाया है। सरकार ने खाद्य तेल कंपनियों को निर्देश दिया है कि प्रत्येक तेल का एमआरपी तब तक बनाए रखा जाए जब तक कि आयातित खाद्य तेल स्टॉक जीरो फीसदी और बारह दशमलव पाँच फीसदी बेसिक कस्टम ड्यूटी उपलब्ध न। केंद्र सरकार के खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग के सचिव ने मूल्य निर्धारण रणनीति पर चर्चा करने के लिए भारतीय सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन एसोसिएशन, भारतीय वनस्पति तेल उत्पादक संघ और सोयाबीन तेल उत्पादक संघ सौपा के प्रतिनिधियों के साथ बैठक की अध्यक्षता। जानकारों की माने तो खाद्य तेल कंपनियों के पास मौजूद स्टॉक खत्म होने के पश्चात सोयाबीन तेल एवं सोयाबीन के भाव में जबरदस्त तेजी देखने को मिलेगी। यह तेजी नवंबर माह के अंतिम सप्ताह से आने की संभावना।
देश के कुल सोयाबीन का बयालीस फीसदी उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। साल 2023 में करीब 60 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में सोयाबीन की बुआई हुई थी और चौवन लाख टन उत्पादन हो। इस साल भी बासठ लाख हेक्टेयर उत्पादन होने की उम्मीद है। मंडी में सोयाबीन के सही दाम न मिलने से किसान परेशान। अब कच्चे सोयाबीन तेल पर आयात शुल्क बढ़ने से किसानों को मंडी में ज्यादा दाम मिलेंगे।
पिछले दिनों मध्य प्रदेश के एक किसान ने खेत में सोयाबीन की खड़ी फसल पर ट्रैक्टर चला दिया।
फसल आने से पहले मंडी में सोयाबीन तीन हजार आठ सौ रू। मंदसौर के किसान ने सोयाबीन की पुरानी फसल तीन हजार आठ सौ रुपये क्विंटल के हिसाब से बेची थी।
प्रति क्विंटल के हिसाब से खरीदा जा रहा था। सरकार के फैसले के लिए इंदौर की ही मंडी का भाव देखें तो ये चार हजार छह सौ रू प्रति क्विंटल हो चुका।
ऐसे में नई फसल का दाम सही न मिलने की आशंका के चलते किसान ने खेत में खड़ी सोयाबीन की फसल पर ट्रैक्टर चला दिया।
वहीं सरकार ने भी सोयाबीन को MSP चार हजार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल पर खरीदने का फैसला लिया।
सोशल मीडिया एक्स में पोस्ट किए गए वीडियो में किसान कहते हैं कि अगर सोयाबीन का नया भाव तीन हजार पाँच सौ से तीन हजार आठ सौ के बीच खुलता है तो इससे किसानों का नुकसान ही होना है।
वहीं ब्राजील की एक प्रमुख कंसल्टेंट कंपनी सफर्स एंड मार्करो के द्वारा जारी एक अनुमान में ब्राजील में अभी तक सोयाबीन की बोवनी मात्र शून्य दशमलव पाँच परसेंट हिस्से में हुई है, मध्य प्रदेश में ही सोयाबीन किसानों का ये हाल नहीं है।
ऐसे में उन्होंने फसल नष्ट करना ही बेहतर समझा, जबकि पिछले वर्ष यह आंकड़ा एक दशमलव छह परसेंट एवं ऐतिहासिक एक दशमलव पाँच परसेंट सोयाबीन किसानों के भी हैं।
कुछ ऐसे ही हालात महाराष्ट्र ब्राजील में गर्म और शुष्क मौसम के चलते बोवनी के कार्य में विलंब हो रहा है।
वह भी तीन हजार आठ सौ से चार हजार दो सौ रुपये क्विंटल पर सोयाबीन बेचने को मजबूर ग्रोसो क्षेत्र में बोवनी प्रारंभ हुई है, लेकिन बाकी क्षेत्रों में अक्टूबर के पहले सप्ताह तक की बारिश के बाद बोवनी प्रारंभ हो जाती है।
ब्राजील के पराना एवं माटो अमूमन नई फसल आने से पहले तक किसी भी agri commodity के दाम अच्छे होते हैं और नई फसल की आवक होते ही दामों में गिरावट होती है, लेकिन इस बार सोयाबीन के साथ उल्टा हो रहा है।
वहां सभी दूर खेतों में काम रुका पड़ा। यहाँ उल्लेखनीय है कि ब्राजील सोयाबीन उत्पादन विश्व में प्रथम पायदान पर है और अभी तक वहां बम्पर बोवनी अनुमान लगाए जा रहे थे, लेकिन सूखे की रिपोर्ट ने अमेरिकी फंड्स में खलबली मचाई।
नई फसल आने में समय है और सोयाबीन के दामों में गिरावट दर्ज की जा रही है। सोयाबीन का न्यूनतम समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये क्विंटल घोषित है। तो वहीं तीन साल पहले सोयाबीन का बाजार भाव ग्यारह हजार रुपये क्विंटल तक दर्ज किया गया था।
इस रिपोर्ट के पश्चात सोयाबीन का वायदा कारोबार करीब दो दशमलव पाँच परसेंट तेज हो गया था। बाजार विश्लेषकों का कहना है कि सोयाबीन के दामों में गिरावट दर्ज की गई है।
ऐसे में आखिर क्या वजह से है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आने वाली इस रिपोर्ट के पश्चात आने वाले समय में सोयाबीन के भाव में अच्छी खासी तेजी आने की संभावना विशेषज्ञों का यह भी मानना है कि जैसे ही भारत में खाद्य तेलों का स्टॉक खत्म होगा, वैसे ही सोयाबीन के भाव में तेजी आना शुरू हो जाएगी।
इस साल सोयाबीन के दामों का क्या हाल होने की संभावना है इस पर सोयाबीन के तिलिस्म को समझते हैं। असल में महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश देश में सबसे बड़े सोयाबीन उत्पादक राज्य हैं। देश में कुल सोयाबीन उत्पादन का अकेले महाराष्ट्र पैंतालीस फीसदी और मध्य प्रदेश चालीस फीसदी उत्पादन करता है।
यह तेजी नवंबर माह के अंतिम सप्ताह से लेकर फरवरी माह तक रहने की संभावना। फरवरी में ब्राजील में सोयाबीन की फसल कट जाएगी।
वहीं इसकी खपत को समझें तो दुनिया भर में नई फसल आने के पश्चात बाजार में कुछ हद तक नरमी आ सकती है।
वहां की मुख्य तौर पर खाद्य तेल और पशु आहार के तौर सोयाबीन की खपत सबसे अधिक होती है।
ब्यूरो रिपोर्ट Market Times TV.
असल में सोयाबीन के
खल यानी तेल निकालने के बाद बचे हुए वेस्ट।